हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को स्टडी ऑफ एक्सटिंक्ट फॉर्म्स पढ़ाऊंगी। आप लोगों को इसमें दो एक्सटिंक्ट फॉर्म्स हैं जिनकी स्टडी करनी है। एक तो Dinosaurs जो कि रेप्टाइल्स में आते हैं और दूसरा आर्कियोप्टेरिक्स जो कि एक कनेक्टिंग लिंक है। आज मैं आप लोगों को Dinosaurs के बारे में बता रही हूँ। सर रिचर्ड ओवन ने इनको डायनासोर नाम दिया था। Dinosaurs जो है ग्रीक वर्ड से लिया गया नाम है जिसका मतलब होता है टेरिबल लिजार्ड्स या फिर इनको भयानक छिपकली भी कहा जाता है क्योंकि इनका साइज बहुत बड़ा होता है और ये रेप्टाइल ग्रुप से आते हैं। Now Dinosaurs जो है उनको जाइंट रेप्टाइल्स भी कहा जाता है। ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं और रेस्पिरेशन ये लंग्स के द्वारा करते हैं। ठीक है, तो फ्रेडरिक वॉन हुने के अकॉर्डिंग जो Dinosaurs हैं वो कॉटिलोसोर जो पीरियड में इनका ओरिजिन हुआ था। मींस Dinosaurs का जो ओरिजिन है वो कब हुआ था? प्रिमिटिव कॉटिलोसोर टाइम जो था, पीरियड जो था, उसमें इनका ओरिजिन हुआ था। ठीक है, now Dinosaurs का जो वास्तविक ओरिजिन है वो नॉर्थ अटलांटिक रीजन से हुआ था, जो कि उत्तरी अमेरिका और यूरोप को, उत्तरी अमेरिका और यूरोप को जोड़ता है। ठीक है, नाउ ये उसके बाद में ये वर्ल्ड के सभी देशों में फैल गए। न्यूजीलैंड में, फ्रांस में, पेरिस में, इटली में, मीन्स सब जगह पर ये पाने गए, पाए गए और इनके जो फॉसिल्स हैं वो भारत के अंदर भी पाए गए हैं। इंग्लैंड में, बेल्जियम में, पेंटागोनिया में, कनाडा में, फ्रांस, पुर्तगाल, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, सब जगह पर इनके फॉसिल्स जो हैं वो पाए गए हैं। एक केवल न्यूजीलैंड ऐसी जगह पर है जहां पर कि इनके फॉसिल्स नहीं पाए गए। भारत में 20 दिसंबर 1988 को जबलपुर के पास में इनके फॉसिल्स जो है वो पाए गए थे। जब Dinosaurs का ओरिजिन हुआ था तो उस वक्त की जो क्लाइमेटिक कंडीशंस थी जो वो काफ़ी गर्म थी, नमी युक्त थी और अधिकांश Dinosaurs जो थे वो स्थलीय थे, मीन्स ज़मीन पर रहने वाले थे। जो Dinosaurs के निकट संबंधी हैं वो क्रोकोडाइल और बर्ड्स हैं जिनके आपस में एक दूसरे से करेक्टर्स जो हैं वो कुछ-कुछ मिलते हैं। तो लक्षण और स्वभाव के आधार पर जो Dinosaurs हैं उनको मेनली दो ग्रुप्स में बांटा गया। कौन-कौन से? एक तो मांसाहारी ग्रुप और दूसरा है शाकाहारी ग्रुप। मांसाहारी डायनासोर जो थे वो तेज दौड़ने वाले थे और अग्रपाद से शिकार को पकड़ने के काम में क-, क-, करने वाले थे और पश्चपाद उनके तेज दौड़ने के काम में आते थे। मीन्स वो बाईपीडल थे, मीन्स पीछे के पैरों से चलते थे और आगे के जो दोनों पैर थे, फोर लिम्स जो थे, उनको वो शिकार पकड़ने के काम में लेते थे। जबकि जो शाकाहारी Dinosaurs थे वो अपने चारों टांगों की सहायता से चलते थे। उनका दंत विन्यास जो है वो काफ़ी दुर्बल था और वो अपने फूड को बिना चबाए ही निकल जाते थे। जहाँ तक परिमाण या साइज का सवाल है, Dinosaurs बहुत छोटे से लेकर के बहुत बड़े साइज के ये पाए जाते हैं। मीन्स छोटा साइज दो फीट के Dinosaurs भी पाए जाते थे, जिन जैसे कि कॉम्पोसोग्नेथस जो कि बिल्ली के जैसा था, जिसको कि सबसे छोटा था। एंड दूसरा है जाइजेंटोसोरस जो कि 120 फीट का डायनासोर है, जिसका कि वजन जो है वो 40 टन का था। तो परिमाण में है बहुत ज़्यादा डिफरेंस है इनके बहुत छोटे और बड़े में। तो अलग अलग साइज के Dinosaurs जो है अलग अलग टाइम पर पाए गए हैं। Now classification, Dinosaurs का जो क्लासिफिकेशन है मेनली उनको दो ऑर्डर्स में बांटा गया है, एक तो सॉरिस्चिया और दूसरा ऑर्निथिस्चिया। सॉरिस्चिया और ऑर्निथिस्चिया इनको दो कारणों से बांटा गया है, एक तो उनके खाने के स्वभाव के आधार पर कि वो हार्बीवोरस हैं या कार्निवोरस हैं, और दूसरा उनकी पेल्विक गर्डल के आधार पर कि वो ट्राई रेडिएट है या फिर टेट्रा रेडिएट है। इस आधार पर उनको दो ग्रुप्स में बांटा गया है, सॉरिस्चिया और ऑर्निथिस्चिया। Now order Ornithischia जो है उस ऑर्डर जो है उनको फिर सब ऑर्डर्स में बांटा गया है। ठीक है, ऑर्डर जो सॉरिस्चिया है वो उनके जो एनिमल्स हैं वो कार्निवोरस, थीरोपोडा, थीरोपोडा कार्निवोरस होते हैं, और ये जो सौरोपोडा ग्रुप के जो एनि-, सब ऑर्डर के जो एनिमल्स हैं वो फिर एम्फीबिशियस हो जाते हैं। एम्फीबिशियस मीन्स पानी के अंदर भी रहते हैं और ज़मीन पर भी वो आ जाते हैं। तो सॉरिस्चिया ग्रुप के तीन ऑर्डर्स हैं, एक तो सिलोरोसोरिया, दूसरा कार्नोसोरिया और तीसरा सौरोपोडिया। ठीक है, तो जो सिलोरोसोरिया के एनिमल्स हैं वो नेचर में है, फूड हैबिटेट के अकॉर्डिंग वो कार्निवोरस होते हैं और वो ऊंची भूमि पर निवास करते हैं। हड्डियां उनकी भंगुर, फ्रेजाइल जो है वो उनकी हड्डियां होती हैं, सॉफ्ट होते हैं वो। एंड कार्नोसोरस, कार्नोसोरियस जो हैं वो भी स्वभाव से कार्निवोरस होते हैं, मांसाहारी होते हैं और ये भी भूमि के ऊपर ही ये निवास करते हैं। जो सीलोरोसोरिया उसके एग्जाम्पल सीलुरस है, ऑर्निथोलेस्टिस है, जिसको कि पक्षी लुटेरा भी इसको कहा जाता है, जिसकी कि जो लंबाई थी वो पाँच से सात फीट की इसकी थी। और टायरेनोसोरस भी इसके अंदर आता है, जिसके कि जिसकी की लंबाई जो है वो 20 फीट के करीब लंबाई थी। सौरोपोडा जो है ग्रुप के एनिमल्स मैंने आपको बताया कि वो एम्फीबियस एम्फीबिशियस नेचर के हैं, मीन्स वो पानी पर भी ज़मीन से उतर करके पानी में भी वो आ जाते थे, लेकिन श्वसन का जो तरीका था इनको लंग्स के द्वारा ही ये श्वसन करते थे। इसके कई सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे कि ब्रोंटोसोरस है, डिप्लोडोकस है, जाइजेंटोसोरस है। जाइजेंटोसोरस जो है ये लगभग 120 फीट का है और इसकी गर्दन जो है जिराफ की तरह वो लंबी होती है और इनके जो अग्रपाद हैं वो भी काफ़ी लंबे होते हैं। ये जल में रहते थे और स्थलीय मांसाहारियों की पहुंच से दूर रहते थे। और ये क्योंकि कार्निवोर, ये सॉरी, ये हाँ हर्बीवोरस जो सौरोपोडा थे वो हर्बीवोरस भी एनिमल थे ये। और और इनके पैर जो हैं, जो चेंज जो आया इनके हैबिटेट के अंदर चेंज आया और इनके पैरों के अंदर जो है चेंज आया था। दूसरा जो है ऑर्निथिशिया, दूसरा सब ऑर्डर कौन सा है? ऑर्निथिशिया। ऑर्निथिशिया की खास बात है ये प्रीडेंटेटा एनिमल्स हैं या फिर इनको हम ब्रीक्ड Dinosaurs भी इनको हम कहते हैं, मीन्स इनके अंदर ब्रीक्ड इनको चौंच के जैसे इनकी संरचना पाई जाती है, ब्रीक्ड Dinosaurs इनको हम कहते हैं। इसको भी फिर तीन सब सब ऑर्डर्स में बांटा गया, ऑर्निथोपोडा, स्टेगोसोरिया और सेरेप्टोसोरिया। ऑर्निथोपोडा के एग्जाम्पल्स जो हैं लाओसोरस है, कैम्प्टोसोरस है, इग्वानोडॉन है, एनेटोसोरस है। स्टेगोसोरिया के एग्जाम्पल हैं स्केलिडोसोरस, पोलोकैंथस, स्टेगोसोरस जिसको हैं, एंड सेरेप्टोसोरिया के ट्राइसेरेप्टोप्स जिसको हम कहते हैं। जो ऑर्निथोडा ग्रुप के जो सब ऑर्डर के जो एनिमल्स हैं वो अनआर्म्ड होते हैं, हर्बीवोरस Dinosaurs हैं। मीन्स ये जो एनिमल्स हैं इनके ऊपर किसी तरह का कवच जो है वो इनके ऊपर नहीं पाया जाता है और इनके जो साइज होता है उसके अंदर भी वेराइटीज जो है इनकी पाई जाती हैं। दूसरा है स्टेगोसोरियास, अनआर्म्ड मीन्स आर्मोर्ड वो सॉरी आर्मोर्ड ऑर्निथिशिया। तो इस सब ऑर्डर के जो एनिमल्स हैं उनके ऊपर कवच पाया जाता है। ये कैसे थे? बिना कवच के Dinosaurs थे और जो स्टेगोसोरिया है वो कवच सहित जो है वो Dinosaurs होते हैं। ये जो जो Dinosaurs हैं सबसे ज़्यादा जुरासिक पीरियड के अंदर ये पाए जाते हैं। तो ये जो स्टेगोसोरस प्राणी है ये जुरासिक पीरियड का टाइम है और इसी के नाम पर इसका उप, उपगण जो है वो रखा गया है। ठीक है, इसके ऊपर जो है कांटे जैसी संरचनाएं भी जो है, पट्टिकाएं की दो पट्टिकाएं जो है इसके ऊपर पाई जाती हैं।
इस जो स्पाइंस पट्टिकाओं की जो दो लाइनें जो हैं वो इसके ऊपर पाई जाती हैं, जो कि एक कतारों में ये सुसज्जित रहती हैं। इनका शरीर बहुत बड़ा होता है, लेकिन ब्रेन जो है वो इनका काफ़ी छोटा पाया जाता है। थर्ड जो है सिरेप्टोसोरिया, जिसको कि जिसका एग्जाम्पल है ट्राइसेराटोप्स, और ये हॉर्न हार्बिवोरस हैं, मींस इनके ऊपर जो सींग जो है, हॉर्न्स जो है, श्रृंग युक्त Dinosaurs हैं, श्रृंग जो हैं इनके ऊपर पाए जाते हैं। इनके अवशेष मंगोलिया में मिले हैं, उत्तरी अमेरिका में मिले हैं। तो ट्राइसेराटोप्स जो है यह गैंडे के समान सदृश दिखाई देता है, विशालकाय प्राणी है, 20 से 25 फीट लंबा होता है, सिर काफ़ी बड़ा होता है, जबकि अन्य Dinosaurs जो है उनका सिर जो है कंपैरेटिवली छोटा होता है, इसका सिर कंपैरेटिवली बड़ा होता है। इसके सिर पर तीन बड़े बड़े सींग पहचान पाए जाते हैं। इसका जो नाम है, उसकी पहचान है कि इसके सींग जो है तीन सींग पाए जाते हैं इसके सिर पर बड़े बड़े, और गर्दन की सुरक्षा के लिए इनके ऊपर शक्तिशाली पेशियों के जुड़ने के लिए इनके झालर के समान शिखर के रूप में फैला हुआ इनके रहता है। शरीर पर मजबूत और सुगठित सुगठित आर्मामेंट जो है वो इनके शरीर के ऊपर पाया जाता है। ठीक है, तो ये मैंने आप लोगों को बताया क्या ऑर्डर जो है इसके कौन कौन से हैं, सॉरिशिया और ऑर्निथिशिया। नाउ क्या करेक्टर्स हैं सॉरिशिया के? जो सॉरिशियन होते हैं वो मांसभक्षी हैं और इस वजह से इनको सॉरिशिया के अंदर रखा गया है। ठीक है, तो मांसाहारी हैं, कार्निवोरस हैं। दांत जो है इनके दांत मुख के आगे वाले भाग में मींस एंटीरियर साइड में दांत पाए जाते हैं। दांत इनके दबे हुए होते हैं, सिरेटेड दांतेदार होते हैं, थोड़े झुके हुए होते हैं और शिखर युक्त या पेंसिल आकार के होते हैं। इनके फोर लिम्स जो हैं वो शिकार को पकड़ने, चीरने, फाड़ने के लिए काम में आते हैं। एंड इनका जो लोकोमोशन है बाइपीडल होता है, द्विपादिक गमन है, केवल पश्च पाद को ये चलने के काम में लेते हैं और अग्रपाद को ये शिकार पकड़ने के काम में लेते हैं। इनके अंदर प्रीडेंटरी बोन जो है वो एब्सेंट होती है। प्रीडेंटरी बोन कहाँ पाई जाती है? जॉज, जो लोअर जॉज होता है उनके दोनों हाफ जो होते हैं उनको जोड़ने के का काम कौन सी बोन करती है? प्रीडेंटरी बोन करती है। तो इन दोनों हाफ को जोड़ने की जो बोन होती है लोअर जॉ के अंदर, वो इनके अंदर नहीं पाई जाती हैं। इनके नेल्स जो हैं वो पॉइंटेड होते हैं, शार्प होते हैं और थोड़े झुके हुए होते हैं। बोन्स जो है इनकी हॉलो होती है और सॉफ्ट होती हैं। ठीक है, और नाउ इनके अंदर जो इनका खास कैरेक्टर है पेल्विक गर्डल, वो ट्राई रेडिएट जो है वो इनके अंदर पाई जाती है, जैसे कि रेप्टाइल्स के अंदर पाई जाती है ट्राई रेडिएट। इस तरह से इनके अंदर बोन्स जो है वो पाई जाती हैं। इसी तरह से करेक्टर ऑफ ऑर्निथिस्चिया, जो कि हर्बिवोरस हैं, शाकाहारी हैं ये। एंड ये जो टेट्रापीडल हैं मीन्स चारों पैरों को ये चलने के काम में लेते हैं। नेल्स जो हैं इनके प्रेस्ड दबे हुए होते हैं, कभी-कभी ये खुर के समान नेल्स भी जो हैं इनके पाए जाते हैं। एंड इनके जॉज जो हैं, टीथ जो हैं जॉज के पोस्टीरियर साइड में होते हैं। दांत जो हैं इनके, जो इनका माउथ होता है उसके पोस्टीरियर साइड में पीछे की तरफ इनके पाए जाते हैं। और इनका खास जो पहचान है पेल्विक गर्डल, वो टेट्रा रेडिएट होती है, जैसी कि बर्ड्स के अंदर पाई जाती है। तो पेल्विक गर्डल का अलग तरह का होना ऑर्निथिशिया और सॉरिशिया को बताता है। तो बेसिक डिफरेंस है ये सॉरिशिया और ऑर्निथिशिया में कि इनकी जो पेक्टोरल सॉरी पेल्विक गर्डल है वो किस तरह की है। यदि ट्राई रेडिएट ट्राई रेडिएट है तो सॉरिशिया है और टेट्रा रेडिएट है तो वो ऑर्निथिशिया के अंदर आते हैं। ठीक है, नाउ अब जो इनका बेसिक रीजन है कि इनके कॉजेज क्या थे इनके एक्सटिंक्ट होने के, तो बहुत सारे साइंटिस्ट ने इनके कॉज जो एक्सटिंक्ट होने के बहुत सारे कॉजेज दिए हैं। जैसे कि टी स्विन ने कहा कि जो एंजियोस्पर्म प्लांट्स होते हैं उनसे एक एल्कलॉइड नामक टॉक्सिन सब्सटेंस निकलता है, तो ये जो एनिमल्स हैं हर्बीवोर्स एनिमल्स थे वो इन प्लांट्स को खाते थे और उनसे जो एल्कलॉइड सब्सटेंस निकलता था उसकी वजह से इनकी मृत्यु हो गई। ठीक है, नाउ दूसरा जो रीजन बताते हैं क्लाइमेटिक कंडीशंस जो हैं उनका बताते हैं कि जो वातावरण है वो हमेशा परिवर्तनशील रहता है और वो बदलते हुए वातावरण को ये सहन नहीं कर पाए तो इसलिए ये ख़त्म हो गए। कि पहले जब मौसम था, मौसम जो है वो काफ़ी अधिक ठंडा हो गया और सूखा होने होने की वजह से जलाशय जो थे वो सूख गए और इनमें भूतल उभर आए, समुद्र का स्तर नीचे गिर गया और मैदानों में वर्षा कम होने लगी, इस वजह से ये ख़त्म हो गए। तो दूसरा और रीज़न जो है, अधिकांश डायनासोर जो है वो भारी भरकम शरीर के थे, कोल्ड ब्लडेड थे और उनका जो ब्रेन का साइज था वो काफ़ी छोटा था, छोटे मस्तिष्क के थे और कमज़ोर दांत वाले थे। तो इस वजह से वो जीवन संघर्ष में उस समय विकसित हो रहे जो स्तनीय प्राणी थे उनसे वो पिछड़ गए। इसी के साथ ही डायनासोर जो है इस काल में मांसाहारी जंतुओं के द्वारा या अथवा मांसाहारी जंतुओं का भोजन वो बन गए, या फिर वो भोजन विषाक्तता की वजह से अथवा अंतःजातीय, अंतर्जातीय और अंतर्जातीय संघर्ष होने की वजह से भी जो Dinosaurs थे वो खत्म हो गए। कोई कोई साइंटिस्ट कहते हैं कि किसी महामारी के प्रकोप से भी ये जो Dinosaurs थे वो खत्म हो गए। तो जिस समय Dinosaurs के जो स्वर्णिम काल था उसी समय छोटे प्राथमिक स्तनी प्राणी जो थे वो डेवलप होने लग गए थे, लेकिन वो वार्म ब्लडेड थे। तो Dinosaurs जो है कंपटीशन में इन एनिमल्स से पिछड़ने लग गए। और दूसरी बात जो थी, ये छोटे स्तनी प्राणी जो थे वो Dinosaurs का एग का भक्षण भी कर लेते थे, इस वजह से भी Dinosaurs जो है वो कम होने लग गए। ठीक है, इसके अलावा साइंटिस्ट कहते हैं विलुप्ति का कोई एक कारण नहीं था, बल्कि कई कारणों का मिश्रित प्रभाव रहा, जिनको कि जिनका विकास के नियमों के अनुसार बड़े जंतुओं से छोटे आकार, बड़े आकार के जंतुओं से छोटे आकार के जंतु अधिक एडेप्टेबल होते हैं और बड़े, और इसके अलावा जो जंतुओं का जो ब्रेन है उसका जो साइज है, ब्रेन का साइज, वो छोटे जंतु में कंपैरेटिवली बड़े साइज का विकसित होने लग गया था। तो ब्रेन के साइज की वजह से और उनके साइज की वजह से भी उनके जो एक्सटिंक्ट हो गए थे। इसके अलावा साइंटिस्ट ये भी कहते हैं कि कि किसी समय में एक बड़े आकाशीय पिंड जैसे कि उल्का पिंड है, क्षुद्र ग्रह या पुच्छल तारे के पृथ्वी से टकराने की वजह से क्रिटेशियस काल के जो टकराने की वजह से भी ये Dinosaurs खत्म हो गए। तो ऐसा पाया गया है कि क्रिटेशियस काल के समय में जो समुद्री जीव थे उनमें इरिडियम नामक तत्व जो था वो बहुत ज़्यादा मात्रा में मिला था। तो ये इरिडियम नामक तत्व जो है वो आकाशीय पिंडों की वजह से ही पृथ्वी पर आया था। तो इसके अलावा लुइस एल्वारोज नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने भी ये बताया था कि जब कोई पृथ्वी पर कोई उल्का पिंड गिरा तो उसकी वजह से एक बहुत बड़ा गड्ढा बना, बहुत भूकंप आया, जिसकी वजह से धूल भरी आंधियां चली होंगी और जिसकी वजह से जो धरती पर सनलाइट जो है वो नहीं पहुंच पाई, ठंडक ज़्यादा हो गई और जिसको कि ये Dinosaurs जो थे वो सहन नहीं कर पाए और उसकी वजह से Dinosaurs एक्सटिंक्ट हो गए। लेकिन पहले बहुत सारे साइंटिस्ट ने इस बात को मानने से इनकार किया, लेकिन फिर जब खोज की गई तो इनके कॉन्सेप्ट को सही पाया गया और इसका सबसे बड़ा उदाहरण जो है वो गल्फ ऑफ मैक्सिको है, जिसमें जहाँ पर कि एक क्रेटर पाया गया था जिसका कि साइज 180 किलोमीटर का था। मीन्स कहने का क्या मतलब है कि इसके ऊपर साइंटिस्ट कहते हैं कि 10 किलोमीटर लंबा कोई उल्का पिंड यहाँ पर गिरा होगा, जिसकी वजह से इतना बड़ा गड्ढा ये बना था। तो तो जब उल्का पिंडों के गिरने की वजह से और धूल उड़ने की वजह से, पृथ्वी पर ठंडक हो जाने की वजह से भी ये जो एनिमल्स थे वो एक्सटिंक्ट हो गए। ठीक है, इसके अलावा ये तो थे पृथ्वी पर रहने वाले। उसके बाद में जो एक और ऑर्डर है इसका टेरोसोरिया। टेरोसोरिया ग्रुप के जो सब ऑर्डर के जो एनिमल्स, जो Dinosaurs हैं, वो उड़ने वाले Dinosaurs हैं, जिसके जो एग्जाम्पल हैं वो है रेम्फोरिंकस और टेरानोडॉन। दोनों में डिफरेंस क्या है? जो रेम्फोरिंकस हैं उनकी चोंच के अंदर दांत पाए जाते हैं, जबकि जो टेरेनोडॉन्स हैं उड़ने वाले दोनों ही हैं, लेकिन टेरेनोडॉन्स में दांत नहीं पाए जाते हैं। तो इनका यदि हम क्लासिफिकेशन लिखें रेप्टाइल्स का या किसी भी डायनासोर का, तो हम लिखेंगे phylum Chordata, group Craniata, sub phylum Vertebrata, division जो है ग्नैथोस्टेमेटा, सुपर क्लास इसकी होगी टेट्रापोडा, क्लास होगी इसकी रेप्टिलिया, ऑर्डर होगा टेरोसोरिया और स्पेसिमेंस होगा रेम्फोरिंकस। या फिर हम यदि हम टेरेनोडो पढ़ रहे हैं तो टेरेनोडॉन। तो रेम्फोरिंकस कैसे होते हैं? इनको फ्लाइंग रेप्टाइल्स भी कहा जाता है और फ्लाइंग ड्रैगन भी इनको कहा जाता है। इनके पंखों का प्रसार जो है एक मीटर तक होता है। फोर लिम्ब जो है ऊपर की ओर की हो गए थे, जो कि उड़ान भरने के लिए आसानी होती है उससे। फोर लिम्स की जो छोटी उंगली होती है वो बढ़कर लंबी होने लगी, इससे उनकी जो त्वचा का फैलाव है वो ज़्यादा हो गया और इसकी वजह से पंखों का निर्माण इनके अंदर हुआ। एंड दोनों जबड़े जो हैं वो चोंच की भांति रूपांतरित हो गए, जिनके के अंदर दांत उपस्थित थे। इसी तरह से जो टेरेनोडॉन ऑर्डर, टेरेनोडॉन एनिमल है, जिसका कि ऑर्डर टेरोसोरिया ही है, सभी टेरेनोडॉन प्राणियों में सबसे बड़े टेरेनोडॉन होते हैं। इनका पंख का फैलाव जो है वो 27 फीट तक होता है, दैत्याकार होते हैं। इनका सिर जो है अपेक्षाकृत बड़ा होता है, मुख जो है आगे की तरफ होता है, लेकिन इनकी चोंच वो है दांतविहीन होती है, चोंच के अंदर दांत नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट जो खास बात है, इनकी बड़ी बड़ी आंखों में स्क्लेरोटिक प्लेट्स का पाया जाना। इनका मस्तिष्क बड़ा होता है, पर मस्तिष्क का सेरिबेलम भाग वाला, सेरिबेलम जो वाला भाग जो है वर्तमान के जो पक्षी हैं उनके सेरिबेलम के जैसा ही होता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज मैंने आप लोगों को आपको Dinosaurs के फॉर्म बताया, जो कि मैंने आपको दो ऑर्डर मेन है, ऑर्निथिशिया और सॉरिशिया, और इसके अलावा जो उड़ने वाले Dinosaurs हैं उसका जो ऑर्डर होता है वो है टेरोसोरिया, जिसके मैंने आपको दो एग्जाम्पल बताए हैं, एक तो रेम्फोरिंकस और दूसरा है टेरेनोडॉन। Thank you.